घाट बनाने में अनियमता का आरोप, ग्रामीनों की शिकायत पर जेई ने किया जाच बिहार सरकार के द्वारा योजनाओं को धरातल पर सफल क्रियानवयन हेतु लगातार कोशिश में लगे रहते हैं। लेकिन स्थानिय जनप्रतिनिधियों और पदाधिकारियों की मिली भगत से किसी भी योजनाओं का ख्रियानवयन सही तरीकों से नहीं हो पा रहा है। दरसल ताजा मामला हरलाखी प्रखंट क्षेत्र के फुलहर गाव का है। जनहा बाग तराग तालाव के किनारे घाट बनाने में स्थानिय ग्रामीनों ने अनियमता का आरोप लगाया है। इधर स्थानिय ग्रामीनों की शिकायत पर जेई जयदीग घोष ने निर्मानादीन घाट की जाच की, जहां जाच में कई अन्यमित्ता उन्होंने ने पाया। इधर स्थानिय ग्रामीन जगरू यादव, विरेंद्र यादव, मलींदर सादा, सोबित ठाकुर, कुम्ब करण यादव, जबनंदन यादव, दिलीप सादा, बुद्ध सादा समेंत दरजनों ग्रामीनों ने बताया की पंचायत समिती के द्वारा कार्या में घोर लापर भाही बरती जा रही है। घाट निर्मान में लगने वाली सामगरी की गुनवत्ता ठीक से नहीं दी जा रही है। वबिचोलियों को खर्चा पानी देकर मनमाने धंग से कार्य कर रहा है। इस संबंध जेई जयदीग घोश ने बताया कि उक्त मामले की जाचकर उचित कारवाई की जाएगी। इनको पूछ रहा है जो इंसे बीन तोस्ट है की नहीं है। कौन सी युजना से घाट रहा है। कमेरा क्या माले। कमेरा क्या माले।